landscape scenery का तीसरा लेसन, तीसरा पार्ट यानी कि तीसरा स्टेप। तो आज देखेंगे ये जो पहाड़ी है, जो बुशेज वाली, पेड़ पौधा वाली पहाड़ी, और इसके साथ ही ये वाटर लेक भी आज पेंसिल और कुछ कम मटेरियल के द्वारा इसको ड्राइंग किया जाएगा।
तो सबसे पहले मैं एक चारकोल पेंसिल लिया हूँ, सॉफ्ट चारकोल पेंसिल, क्योंकि इससे जल्दी बन जाएगा। और आप देखिए कि जो पेंसिल है वो उसको मैं पीछे के हिस्से से पकड़ा हूँ। पीछे से हिस्से से पकड़ने पर मन चाहे प्रेशर बन जाता है। और पेंसिल जो चलाने का तरीका है वो इस तरह से चलाइए कि जैसे कि आप अपने हाथ से वाइब्रेशन कर रहे हैं। और जब भी आप पेंसिल चला रहे हैं तो आप दाएं बाएं राउंड राउंड घुमाते रहिए ताकि बुशेज वाली ये पहाड़ी तैयार हो सके। राउंड राउंड घुमाने के साथ साथ ही कभी-कभी जो पेड़ों की आकृति को दर्शाने के लिए ऊपर से नीचे एक से दो एम एम को भी आप ऊपर से नीचे काटते हुए इस तरह से चला सकते हैं। पेंसिल का जो हिस्सा है एक से दो एम एम का हिस्सा है वो पेपर पर टच होना चाहिए और आप वाइब्रेट या राउंड वाउंड या ऊपर नीचे की तरफ इस तरह से चलाकर इस पहाड़ी वाली ड्राइंग को पूरा किया जा सकता है। एक पहाड़ी और दूसरे पहाड़ी के बीच में अंतर दर्शाने के लिए आप इस किनारे पर हल्का सा प्रेशर देकर थोड़ा सा डार्कनेस से ड्राइंग कीजिए ताकि दो पहाड़ियों के बीच में अंतर आसानी से दिखे। और पेंसिल चलाने का जो तरीका वही राउंड राउंड में घुमाते हुए इस ड्राइंग को आगे बढ़ाना है। और ये जैसे जैसे ये राउंड राउंड ऊपर नीचे वाली ड्राइंग बनेगी तो पहाड़ के ऊपर बुशेज या पेड़ पौधों की वाली ड्राइंग आकर्षित होगी। और इस पहाड़ी के नीचे की साइड में आप इस तरह से चट्टानी हिस्से को ड्राइंग करने के बाद में एक इंकलेस पेन लीजिए जो बिना स्याही का पेन है, उसके जो टिप है उसकी नोक का इस्तेमाल करना है पानी की लहरों को दर्शाने के लिए। जो किनारे की तरफ पानी की जो लहरें है वो वाइट वाइट दर्शाने के लिए आप इस तरह से इस इंकलेस पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहे तो पेंसिल चलाने के बाद में इरेजर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक पहाड़ी की ड्राइंग के सामने और एक अच्छे से पहाड़ी बनाते हैं ताकि इस ड्राइंग में और अच्छे से निखार आ जाए। वही पेंसिल चलाने का तरीका एक से दो एम एम वाला हिस्से को टच करके धीरे धीरे बारीकी से ऐसे राउंड या कंपन करते हुए इस ड्राइंग को आगे बढ़ा सकते हैं। किसी भी landscape scenery में इस तरह से छोटी-छोटी पहाड़ियाँ थोड़ी-थोड़ी दूरी पर अगर ड्राइंग की जाती है तो सीनरीज में काफ़ी सुंदर और आकर्षक लगती है। इनको बनाना काफ़ी आसान है। ये और छोटे-छोटे पार्ट किसी भी landscape में बहुत ही आकर्षक रूप ले लेती है। मैंने इस सीनरी में बर्फीले पहाड़ के साथ इस इन पहाड़ियों को बनाकर एक अलग ही रूप देने की कोशिश की है।
उसके बाद एक बार फिर से inkless पेन लेंगे, बिना स्याही की पेन का जो आगे की टिप है उसका इस्तेमाल करने के लिए और पानी की लहरों को दर्शाने के लिए इसका इस्तेमाल करता हूँ। और एक graphite pencil लेते हैं और उसके पाउडर को डाल देते हैं इस तरह से कटर के द्वारा, ताकि पानी के हिस्से को ड्राइंग किया जा सके। इस तरह से पानी बनाना इस ग्रेफाइट के पाउडर से काफ़ी आसान रहेगा। और पहाड़ी के नीचे से किनारे वाले हिस्से पर ये जो पेंसिल का इस्तेमाल कर रहा हूँ वो चारकोल पेंसिल है, उसका भी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। पहाड़ी के जो किनारे वाले नीचे के हिस्से में इसके जो पहाड़ी की जो प्रतिबिंब या छाया को पानी में दर्शाने के लिए इस तरह से मैं पाउडर का इस्तेमाल करूँगा। इसके लिए एक छोटा सा ब्रश लेते हैं और पहाड़ी के नीचे वाले हिस्से को प्रतिबिंब यानी कि पहाड़ी की और पहाड़ी के ऊपर जो पेड़ पौधे उनकी छाया को पानी में दर्शाने के लिए इस ब्रश के द्वारा ड्राइंग किया जा रहा है। क्योंकि पानी का कोई कलर नहीं होता, लेकिन अगर छाया या प्रतिबिंब को अगर ड्राइंग करेंगे तो पानी के हिस्से की ड्राइंग वाले में आकर्षक निखार आएगा। इस ब्रश को चलाने का जो तरीका है, ऊपर से नीचे हल्का सा स्लाइड करना है, क्योंकि चारकोल पेंसिल का पाउडर है तो जल्दी ही ये ड्राइंग बनती हुई नज़र आएगी और ये तरीका काफ़ी आसान तरीका है। इसके बाद में ब्रश को थोड़ा सा बड़ा वाला लेते हैं और और इससे अच्छे से निखार लाने के लिए इस तरह से ड्राइंग कर सकते हैं। फिर दाएं बाएं भी इस पाउडर जो अपन ने डाला था, ये ग्रेफाइट पाउडर, उससे ड्राइंग करने के लिए पानी के हिस्से को वाटर लेक में बदलने के लिए दाएं बाएं हल्के हाथ से बिल्कुल स्लाइड करना है और इस तरह से जैसे जैसे स्लाइड करेंगे तो वाटर लेक नज़र आता रहेगा। और अच्छे से रूप देने के लिए कॉटन लेते हैं, यानी कि रुई लेते हैं और हल्के प्रेशर के द्वारा दाएं से बाएं हुए ऐसे अपने हाथ से इस तरह से चला करके इसको और अच्छे से रूप दे सकते हैं। उसके बाद इरेजर का इस्तेमाल करेंगे पानी के ऊपर की लहरों को ड्राइंग करने के लिए। जब तक लहरें ड्राइंग नहीं होगी तब तक पानी पूरी तरह से निखार में नहीं आएगा, वाटर लेक पूरी तरह से बन नहीं पाएगा। हालांकि inkless पेन का इस्तेमाल किया था, लेकिन और अच्छे से इसको ड्राइंग करने के लिए आप पानी की लहरों को ड्राइंग करने के लिए इस तरह से इरेजर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है। तो बहुत ही आसान तरीके से तीसरे लेसन की ड्राइंग पूरी हुई। चौथे लेसन में अपन बताएंगे ये जो एंगल ट्रीज है और जो bushes है, घास वगैरह, इनको ड्राइंग करके अपन चौथा लेसन पूरा करेंगे। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो आपने देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।